Hello students, welcome to Magnet Brains. हम जो अभी तक आपको पाठ पढ़ा रहे थे वीर कुंवर सिंह, हमने देखा कि वो कितने वीर थे, अंग्रेजों की नाक में उन्होंने कितना बुरा दम किया हुआ था, हर जगह क्रांति, अंग्रेजों के हाथ से उनके जो रियासत है वो उनके छूट रहे थे, कैसे लखनऊ, कानपुर, आरा, दानापुर, जगदीशपुर, उन्होंने सब जगह फतेह कर ली थी, अंग्रेजों से अपने कब्जे में कर लिया था। तो अब उस पाठ के कुछ प्रश्न उत्तर हमारी पाठ्य पुस्तक में पूछे गए हैं, हमारे बुक में बताए पूछे गए हैं। अब उनको देखते हैं कि हमें कैसे करना है। क्या दिया है? वीर कुंवर सिंह के व्यक्तित्व की कौन-कौन सी विशेषताओं ने आपको प्रभावित किया है? उनकी तो व्यक्तित्व की बहुत सारी विशेषताएं हैं, देखा जाए तो। उन्होंने हमारे देश को आज़ाद कराया, सभ्य थे, दानवीर थे, शौर्य थे, वीरतापूर्ण थे। तो वो सारी वीरताओं को हम पॉइंट वाइज लिखेंगे। देखिए, हम आपके सामने कुछ आइडियाज लेकर आते हैं कि आप आंसर्स कैसे लिखेंगे। ये नहीं है कि आपको यही रट के जाने और लिखने। देखिए, रटा हुआ आप थोड़ी देर याद रख सकते हैं, मगर ज्यादा लंबे समय तक याद नहीं रख सकते। तो अगर आपने एक बार चैप्टर अच्छे से समझ लिया है, कर लिया है, तो हम आपके सामने आइडिया लेकर आए हैं कि इस तरीके से आंसर लिखा जाता है। आप इन आइडियाज को देखिए और समझिए, फिर अपनी भाषा में उसको कर, लिखिए। कहने का मतलब अपनी भाषा मतलब हिंदी है, इसमें थोड़ा टफ लैंग्वेज में लिखा होता है, लेकिन आप उसे भी अपने तरीके से, जरूरी नहीं कि जैसा एक टू वर्ड टू वर्ड लिखा है हमें वही वर्ड टू वर्ड लिखना है, ऐसा काम नहीं करना है, क्योंकि फिर वो रटने वाला हिसाब हो जाता है। आपको समझना है, फिर समझकर आप अपने सेंटेंस बनाकर लिखिए। चलिए देखते हैं क्या है। वीर कुंवर सिंह भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के वयोवृद्ध सिपाही थे। वयोवृद्ध क्यों? क्योंकि वो काफी एजेड हो गए थे उस समय तक। उनके व्यक्तित्व की निम्न विशेषताएं मुझे प्रभावित करती, क्योंकि पूछा गया आपको क्या विशेषताएं प्रभावित करती हैं, तो क्या बताएंगे? मुझे प्रभावित करती है। अब सपोज इसी क्वेश्चन को ये बदल सकते हैं, जैसे कैसे हो जाएगा कि वीर कुंवर सिंह के व्यक्तित्व पर प्रकाश डालते हुए चंद पंक्तियों को लिखिए, तो आप उस पर भी यही लिख सकते हैं। या वीर कुंवर सिंह की व्यक्तिगत विशेषताएं बताइए, चारित्रिक विशेषताएं बताइए। तो बहुत तरीके से इस प्रश्न को पूछा जा सकता है, जिसका आंसर लगभग एक ही रहेगा। तो चलिए देखते हैं क्या है। साहस, पहला उन्होंने क्या दिया कि उनके अंदर साहस था। क्या? कुंवर सिंह का पूरा जीवन ही उनके साहसपूर्ण कार्यों से भरा है, जैसे उनके द्वारा स्वयं ही अपनी घायल भुजा को काटकर गंगा में समर्पित कर देना साहस का एक अद्वितीय उदाहरण है। कोई अपना हाथ नहीं काट सकता है, बहुत मुश्किल काम है ये चीज, मतलब इसके लिए बहुत हिम्मत चाहिए, मगर उन्होंने ऐसा किया था। फिर उदारता, कुंवर सिंह का व्यक्तित्व बड़ा ही उदार था। उनकी माली हालत अच्छी ना होने के बावजूद वे निर्धनों की हमेशा सहायता करते थे। इसी उदारता के फलस्वरूप उन्होंने कई तालाबों, कुओं, स्कूलों तथा मार्गों का निर्माण किया था। मतलब उनके पास धन नहीं था, लेकिन तब भी वो करते रहते थे दूसरों की भलाई के लिए।
स्वाभिमानी, स्वाभिमानी व्यक्ति तो वो बहुत थे। कुंवर सिंह अपनी स्वाभि कुंवर सिंह स्वाभिमानी व्यक्ति थे। यह इसी बात से पता चलता है कि वयोवृद्ध होने के बाद भी उन्होंने अंग्रेजों के आगे अपने घुटने नहीं टेके और अंतिम सांस तक संघर्ष करते रहे। तो मतलब जब उनकी मृत्यु हुई थी उससे जस्ट तीन दिन पहले उन्होंने जगदीशपुर की सत्ता हासिल करी थी। वो बुजुर्ग हो चुके थे और तीन मतलब जगदीशपुर उन्होंने हासिल कर लिया, उसके तीन दिन बाद जश्न मनाते हुए उनकी मृत्यु हो गई थी। फोर्थ है आपका सांप्रदायिक सद्भाव। जैसे बताया था उनकी सेना में उच्च पदों पर जो है मुसलमान जो है थे। कहने का मतलब ये नहीं कि सिर्फ वो हिंदू थे, हिंदू ही को अपनी सैनिक में सेना में लेते थे, वो मुसलमानों की भी उतनी ही इज्जत करते थे जितना खुद अपने धर्म की इज्जत करते थे। क्या है, सांप्रदायिक सद्भाव में कुंवर सिंह की गहरी आस्था थी, इसीलिए इब्राहिम खान और किफायत हुसैन उनकी सेना के में धर्म के आधार पर नहीं अपितु कार्य कुशलता और वीरता के कारण उच्च पदों पर आसीन थे। उन्होंने वहां पे धर्म को महत्ता नहीं दी थी, उन्होंने आप कितने कुशल हैं इस पर महत्ता दी थी। उनके यहाँ हिंदुओं और मुसलमानों के सभी त्योहार एक साथ मिलकर मनाए जाते थे। तो ये उनकी विशेषताएं थी जो आप उनके बारे में लिखेंगे। Next question, Kunwar Singh को बचपन में किन कामों में मजा आता था? क्या उन्हें उन कामों में स्वतंत्रता सेनानी बनने की कुछ मदद मिली? तो जाहिर सी बात है उनके पिताजी ने पढ़ाई लिखाई का इंतजाम घर पर किया था, लेकिन उनका पढ़ाई में मन नहीं लगता था। वो तलवारबाजी, घुड़सवारी और क्या कहते हैं कुश्ती, इन सब चीजों में उनका मन ज्यादा लगता था। और यही सब चीजें जब उन्होंने सीखी तो आगे चलकर स्वतंत्रता संग्राम में भी काम आई। भाई हम सा जब इन सब चीजों में मन लगेगा तो उसमें कुशलता भी हम प्राप्त करते जाएंगे और हमारे अंदर आत्मसम्मान भी आता है। तो क्या दिया है, कुंवर सिंह को बचपन से घुड़सवारी, तलवारबाजी, कुश्ती लड़ने में मजा आता था। इन्हीं कार्यों के कारण उनके अंदर साहस और वीरता का विकास हुआ, जिससे वे आगे जाकर अंग्रेजों से लोहा ले सके। सांप्रदायिक सद्भाव में कुंवर सिंह की गहरी आस्था थी। पाठ के आधार पर कथन की पुष्टि कीजिए। तो क्या था ये, जैसे अभी हमने देखा, अभी तो फर्स्ट Question में भी हमने लास्ट सांप्रदायिक सद्भाव देखा, तो उसी पे Question इन्होंने दे दिया कि उन्हें सांप्रदायिक सद्भाव था। क्यों भाई? उनके उसके इब्राहिम खां और किफायत हुसैन उनकी सेना में उच्च पदों पर थे। वो मुसलमान होते हुए भी उच्च पदों पर थे, क्योंकि उन्होंने वहां पर धर्म को प्रधानता ना देते हुए उन्होंने उनकी कार्य कुशलता, यानी कि वो अपने कार्य में कितने कुशल हैं, इस पर जो है वो ज्यादा ध्यान दिया था और इसी के कारण उन्होंने अपनी सेना में इन दोनों को रखा था। और उनके यहाँ सभी हिंदू मुसलमानों के त्योहार बहुत अच्छे से मनाए जाते थे, वो सभी धर्मों का बहुत अच्छे से सम्मान करते थे। क्या है, सांप्रदायिक सद्भाव में कुंवर सिंह की गहरी आस्था थी। उन्होंने कभी धर्म संबंधी भेदभाव नहीं किया, इसीलिए इब्राहिम खां और किफायत हुसैन उनकी सेना में धर्म के आधार पर नहीं अपितु कार्य कुशलता और वीरता के कारण उच्च पद पर आसीन थे।
उनके यहाँ हिंदुओं और मुसलमानों के सभी त्योहार एक साथ मिलकर मनाए जाते थे। उन्होंने पाठशाला और मकतब भी बनवाए तथा सभी की शिक्षा का समान व्यवस्था की। मतलब वो पाठशालाएं भी बनवाते थे और हिंदू जो मुसलमानों के जो स्कूल होते थे मकतब, वो भी बनवाते थे। ये नहीं कि सिर्फ स्कूल बनवा रहे हैं, धर्मशालाएं बनवा रहे हैं, वो सभी धर्मों के लिए कार्य मिलजुल कर करते थे। पाठ के किन प्रसंगों से आपको पता चलता है कि कुंवर सिंह साहसी, उदार एवं स्वाभिमानी व्यक्ति थे? क्या है? अंग्रेजी सेना से मुकाबला करते समय उनके हाथ में गोली लग गई, जिससे जहर फैलने की आशंका थी। तब कुंवर सिंह ने तत्काल अपनी घायल भुजा काटकर गंगा को समर्पित कर दी। यह उनके साहस का सबसे अद्वितीय उदाहरण है। उनकी सेना में हिंदू मुस्लिम दोनों धर्मों के लोग थे। जनता की भलाई के लिए कुएं, धर्मशालाएं, पाठशाला आदि का निर्माण कार्य करवाए तथा आजीवन अंग्रेजों के खिलाफ संघर्ष किया। मतलब वो इतने अच्छे दान कार्य भी करते थे, दान भी देते थे, मगर अंग्रेजों के साथ युद्ध भी वो बराबर करते रहे। इस प्रकार भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के इतिहास में कुंवर सिंह हमेशा अपने साहस, उदारता और स्वाभिमान के लिए याद किए जाएंगे। तो मतलब उन्होंने हमेशा अपने जीवन में जितना भी काम किया वो एक स्वाभिमानी व्यक्ति के तौर पर ही वो कार्यरत थे। आमतौर पर मेले मनोरंजन, खरीद फरोख्त एवं मेलजोल के लिए होते हैं। वीर कुंवर ने मेले का उपयोग किस रूप में किया? तो सोनपुर का जो पशु मेला लगता है एशिया का, वो सबसे बड़ा एशिया का मेला लगता था, लेकिन वो उन्होंने मनोरंजन के लिए नहीं, स्वतंत्रता संग्राम की योजना बनाने के लिए उस मेले का इस्तेमाल किया था। मतलब वहां पे सभी स्वतंत्रता संग्रामी मिलते थे और कहां कहां कैसे कैसे क्रांति करनी है, इन सारी की योजनाएं बनाई जाती थी। तो क्या दे रहे हैं? आमतौर पर मेले मनोरंजन, खरीद फरोख्त एवं मेल जोल के लिए होते हैं, किंतु वीर कुंवर सिंह ने मेले का उपयोग अंग्रेजी शासन के विरुद्ध क्रांतिकारी गतिविधियों को संचालित करने, गुप्त बैठकों में योजनाओं को बनाने और उन्हें क्रियान्वित करने के लिए किया। योजनाएं बना रहे थे और उसे कैसे आगे क्रियान्वित करना है, इन सब के लिए वो सोनपुर का मेले का इस्तेमाल करते थे। सन अठारह सौ सत्तावन में अंग्रेजों में सॉरी अठारह सौ सत्तावन में के आंदोलन में भाग लेने वाले किन्हीं चार सेनानियों पर दो दो वाक्य लिखिए। मतलब कई सारे सेनानियों के नाम हम लोगों ने लिए थे, तात्या टोपे, मंगल पांडे, रानी लक्ष्मीबाई, तो उन्हीं में से आपको कोई चार लेने हैं और उन पर दो दो पंक्तियां लिखनी है। तो हमने कुछ लिए हैं, आप जरूरी नहीं इन्हीं को लीजिए, आप किसी और को भी लेना चाहते हैं जो अठारह सौ सत्तावन में हो, आप उनके ऊपर भी लिख सकते हैं। तो क्या दिया है यहाँ पर? पहला हमने लिया है तात्या टोपे। तात्या टोपे का जन्म 1814 में हुआ और उनका पूरा नाम रघुनाथ राय पांडु यवल के यवेलकर था। जून अठारह सौ अट्ठावन से लेकर अठारह सौ उनसठ तक तात्या टोपे अंग्रेज के विरुद्ध पूरी शक्ति से लड़ते रहे। तो दो लाइन लिखनी है, ज्यादा नहीं है। जन्म हुआ या जो भी आपको समझ में आता है, जो उनके बारे में इंटरेस्टिंग है, आप लिख सकते हैं। मंगल पांडे, मंगल पांडे का जन्म 19 जुलाई 1827 को वर्तमान उत्तर प्रदेश, जो उन दिनों संयुक्त प्रांत आगरा व अवध के नाम से जाना जाता था, के बलिया जिले में स्थित ना, नागवा गांव में हुआ था। बलिया के नागवा गांव में हुआ था। भारत की आजादी की पहली लड़ाई अर्थात अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह की शुरुआत मंगल पांडे से ही हुई थी। तो मंगल पांडे की जो कहानी है वो देखिए, उस पर तो मूवी भी बनी है, देखिए उनके बारे में बहुत सारी जानकारी आपको देखने पे मिलेगी। जब गाय व सुअर की चर्बी लगे कारतूस लेने से मना करने पर उन्होंने विरोध किया था। भाई हिंदू होते हुए भी गाय और सुअर की चर्बी मिलाकर कहा था कि उसको कारतूस को मुंह से खींचिए और फिर उसको आप जो है बंदूक में डालिए तब वो चलेगी। तो ये इस चीज को, क्योंकि भाई हिंदुओं में मांस खाना अलाउड नहीं होता, नहीं होता है, तो उन लोगों ने विद्रोह किया था कि हम नहीं खींचेंगे। तो उसी से ही जो है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का प्रारंभ हुआ था। इसके परिणाम स्वरूप उनके हथियार छीन लिए जाने व वर्दी उतार लेने का फौजी हुक्म हुआ। मंगल पांडे ने उसे उस आदेश को मानने से इनकार कर दिया और 1900 मार्च सन अठारह सौ सत्तावन को उनकी राइफल छीनने के लिए आगे बढ़े अंग्रेज अफसर मेजर ह्यूसन पर आक्रमण कर दिया। मतलब उनकी बंदूक छीनने के लिए जो आ, आ, हमारे अंग्रेजी शासक बढ़े थे, अंग्रेजी के जो जनरल थे, उनको मार दिया था। नेक्स्ट क्या है, बहादुर शाह जफर। बहादुर शाह जफर अठारह सौ सतहत्तर, सॉरी सत्रह सौ पचहत्तर से अठारह सौ बासठ तक ये रहे। उनका जन्म मतलब माना मानेंगे 1775 और मृत्यु अठारह सौ बासठ में। भारत में मुगल साम्राज्य के आखिरी शहंशाह थे, मगर मुगल साम्राज्य इनके बाद नहीं, बहादुर शाह जफर आखिरी थे। और उर्दू भाषा के माने हुए शायर थे, मतलब वो उर्दू के जो शायर बहुत अच्छी शायरियां लिखते थे। उन्होंने अठारह सौ सत्तावन के प्रथम भारतीय स्वतंत्रता संग्राम में भारतीय सिपाहियों का नेतृत्व किया। युद्ध में हार के बाद अंग्रेजों ने उन्हें <coughs> बर्मा, उस समय बर्मा जो अब म्यांमार है, भेज दिया, जहां उनकी मृत्यु हो गई। चौथा है रानी लक्ष्मीबाई। तात्या टोपे और रानी की संयुक्त सेनाओं ने ग्वालियर के विद्रोही सैनिकों की मदद से ग्वालियर के एक किले पर कब्जा कर लिया और 17 जून अठारह सौ अट्ठावन को ग्वालियर के पास कोटा की सराय में ब्रिटिश सेना से लड़ते लड़ते रानी लक्ष्मीबाई ने वीरगति प्राप्त की। लड़ाई की रिपोर्ट में ब्रिटिश जनरल ह्यूरोज ने टिप्पणी की थी, रानी लक्ष्मीबाई अपनी सुंदरता, चालाकी और दृढ़ता के लिए उल्लेखनीय तो थी ही, विद्रोही नेताओं में सबसे अधिक खतरनाक भी थी। मतलब वो सुंदर थी, सब कुछ था, लेकिन जितने भी अभी तक उन्होंने विद्रोही नेताओं से लड़, नेताओं से लड़ाई लगी थी, उनमें सबसे खतरनाक कौन थी? रानी लक्ष्मीबाई।
तो इस तरीके से इस पाठ के सभी प्रश्न उत्तर हमने आपको समझाए। ये पाठ हमें इतिहास के, हमारे वीरों की एक झलक देता है, इसलिए इस पाठ को बहुत ध्यान से पढ़िएगा। हम अपने देश के बारे में और जानकारियां लेकर आपके सामने आगे आते रहेंगे। Thank you, bye bye.